हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपके सामने एक नई प्रेजेंटेशन लेके हाजिर हैं और आज का जो टॉपिक है इंतहाई इंटरेस्टिंग है, difference between social change and social structural change. Sociology के पेपर से मैंने ये टॉपिक उठाया है। CSS Pakistan का एसटीएम लेवल का एग्जामिनेशन है 2020 के अंदर। उसके अंदर सवाल पूछा गया, differentiate between social change and social structural changes, discuss three key areas which need immediate attention of policy makers. तो देखते हैं कि इस हवाले से हम क्या जान सकते हैं। आज के टॉपिक के अंदर हम कवर करेंगे what is social change, what is social structural change, basic components को देखेंगे of social structure and change. इसके साथ साथ उसके एग्जाम्पल्स को भी समझ के उसको उसके एग्जाम्पल से जो है वो उसको समझने की कोशिश करेंगे कि social structural change असल में है क्या और Social Change और social structural change में क्या डिफरेंस हो सकता है। फिर आखिर में जो है वो थ्री की एरियाज़ को भी डिस्कवर करेंगे जो कि policy makers की अटेंशन को जो है वो आ, अपनी तरफ जो है वो गेन करना चाहते हैं। मैं हूं मोहम्मद नौफल सफ़ान, belongs to Sir Nofil's Academy. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। आगे चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो पहले सबसे पहले what is social structure. सबसे पहले हम ये समझ लें कि Social Structure होता क्या है, एक सोसाइटी Social Structure बनता कैसे है। तो कहता है कि सो, सोसाइटी में फैमिली से लेकर एजुकेशन या रिलीजन तक कोई भी इदारे हो सकते हैं जिसमें इंसान इंटरेक्ट करते हैं, यही Social Structure कहलाता है। Social Structure को चेंज के साथ भी जोड़ा जा सकता है। Social structural change और Social Change दोनों जो हैं वो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, यानी कि दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट हैं। तो चलें Social Change को देखते हैं सबसे पहले कि Social Change क्या होता है। तो याद रखिएगा कि ऐसा फ़र्क जो गुजरते वक्त के साथ सोसाइटी में नुमायाँ होने लग जाए तो वो Social Change है। मसलन रिश्तों में बदलाव, माँ बाप और बच्चों का रिश्ता, उस्ताद शागिर्द का रिश्ता, मसलन शादी ब्याह अब मैरिज हॉल में होने लगे, ईद या क्रिसमस कार्ड भेजने का तरीक़ा बदल गया, व्हाट्सएप मैसेज के ज़रिए से आप ईद मुबारक कह देते हैं, एक ज़माने के अंदर ईद कार्ड्स भेजे जाते थे। तालीम का तरीक़ा बदल गया, कंप्यूटर पे घर बैठे ही आजकल जो है वर्चुअल एजुकेशन चल रही है। इसी तरीके से जो है वो पेरेंट्स का जो रिलेशन है चिल्ड्रन वो भी चेंज हो गया, स्टूडेंट टीचर का रिलेशन, उसका बिहेवियर, उसका पूरा स्ट्रक्चर चेंज हो गया। तो ये जब चीज़ें इस तरह से चेंज होती हैं तो इसी को Sociology के अंदर जो है वो Social Change कहते हैं। और जब ये चीज़ें बड़े पैमाने पे जो है वो अपीयर होती हैं तो एक नई सोसाइटी जन्म ले लेने लगती है और इसी चीज़ को सो, Sociology के अंदर हम पढ़ते हैं। बेसिकली मैं फिर रिपीट कर दूं कि Sociology असल में है ही Social Change को पढ़ने का नाम। मेरे स्टूडेंट्स ये समझ लें कि Sociology दरअसल ओवरऑल Sociology को अगर हम चंद लफ्ज़ों में कहें तो Sociology है ही Social Change को ऑब्ज़र्व करने का नाम, Social Change को देखने का नाम Sociology है। ठीक है जी। Basic components of social structure and change. अब Social Change को हमने समझ लिया तो social structural change को देखने के लिए हमें उसके कंपोनेंट्स को समझना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल सबसे पहले देखना पड़ेगा, चार चीज़ हम देखेंगे। एक है स्टेटस, स्टेटस चेंज हुआ है, social structural change जब हुई है तो सबसे पहले स्टेटस चेंज हुआ है। स्टेटस क्या चेंज हुआ? बाप और बेटी, स्टूडेंट का टीचर के साथ स्टेटस चेंज हो गया। अब, अब जो है वो स्टूडेंट और टीचर का वो रिलेशन नहीं है जो आज से सौ साल पहले या दो सौ साल पहले होता था। इसी तरीके से पेरेंट्स का जो है वो अपने जो है वो चिल्ड्रन के साथ, फैमिली के हवाले से बात हो, चाहे वो किसी और इंस्टीट्यूशन की बात हो, सोसाइटी के अंदर काफ़ी हद तक चेंज हुआ है। रोल्स चेंज हो गए हैं। आज जो है वो एक ज़माना था कि कभी माँ बाप जो है वो टीचर नहीं होते थे, लेकिन आज माँ बाप भी टीचर का रोल करते हैं, क्योंकि एजुकेशन इस वक्त हर घर के अंदर है। Parents can play the role of teacher. इसी तरीके से ग्रुप्स जो हैं ये चेंज हो गए हैं। Social structure जो है वो अगर आप सिर्फ इस पॉइंट से एक्सप्लेन कर दे तो ज़्यादा बेहतर है कि Social structure क्या है, ग्रुप्स। ठीक है जी। अब ग्रुप्स क्या हैं? ग्रुप्स दो हिस्सों में डिवाइड होते हैं। एक जो है वो ये प्राइमरी लिखा हुआ है और प्राइमरी और सेकेंडरी। देखिए प्राइमरी जो है वो स्मॉल होते हैं, ये दो ग्रुप्स में बटी हुई है सोसाइटी। एक प्राइमरी ग्रुप्स हैं, ये Social structure में बता रहा हूँ आपको, उसकी एग्जांपल बता रहा हूँ। तो प्राइमरी ग्रुप्स जो हैं स्मॉल होते हैं लेकिन डेप्थ में होते हैं, इनके अंदर रिश्ते गहराई के साथ होते हैं, फेस टू फेस होते हैं। इसकी एग्जाम्पल है फैमिली। ठीक है जी, ये ग्रुप्स प्राइमरी ग्रुप होते हैं और ये फैमिली इसकी सबसे बेहतरीन मिसाल है। ये छोटी होती है और डेप्थ में होती है, गहराई में होती है। आप फैमिली के अंदर जो रिलेशंस होते हैं वो बड़ी गहराई में होते हैं और फेस टू फेस होते हैं। आप रोज़ाना एक दूसरे से मिलते हैं, एक दूसरे को देखते हैं, एक दूसरे को छू सकते हैं। आमतौर पे इसी तरीके से एक फैमिली का स्ट्रक्चर होता है। सेकेंडरी ग्रुप्स क्या होते हैं? सेकेंडरी ग्रुप्स लार्ज होते हैं और ये सुपरफिशियल होते हैं, लेकिन साथ में ये कॉमन गोल्स होते हैं, इस वजह से ग्रुप बने हुए होते हैं कॉमन गोल्स। और इसकी एक आसान सी मिसाल है पॉलिटिकल पार्टी। आप पॉलिटिकल पार्टी देखते हैं कितनी बड़ी होती है पाकिस्तान के अंदर, आप देख लीजिए मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग है, इसी तरीके से तहरीक इंसाफ है, जो भी ये पार्टियां हैं आप देखें कितनी बड़ी बड़ी, ये सारे ग्रुप हैं, लार्ज हैं, सुपरफिशियल हैं, कॉमन गोल्स हैं इनके अंदर। तो ये एक दूसरा ग्रुप हो गया। तो इस तरीके से माशरा जो है वो दो हिस्सों के अंदर, सोसाइटी दो हिस्सों के अंदर आपको नज़र आती है। और इसके भी स्ट्रक्चर चेंज हुए हैं, यानी कि जो फैमिली का बिहेवियर था वो चेंज हुआ है। इसी तरीके से जो है वो ग्रुप का बिहेवियर जो है वो जो बड़े ग्रुप्स हैं उनका बिहेवियर भी अब चेंज हो गया है। तो ये समझते भी जाइए इसके स्ट्रक्चर को और इसकी चेंज को भी समझते जाएं। सोशल इंस्टीट्यूशन, चौथी चीज़ जो है वो सोशल इंस्टीट्यूशंस हैं और इसके अंदर family, mass media, government, health care, economy, सब चीज़ें जो है सोशल इंस्टीट्यूशंस हैं।
और सोशल इंस्टीट्यूशंस की शक्ल और उनका काम का तरीक़ा और उसका साइज़ भी बदल गया है, हर चीज़ बदली है, ठीक है जी। तो ये basic components of social structure हैं। अब ये कि what is an example of social structural change over the time. जाहिर सी बात आप सब कुछ हो गया, लेकिन अब हम एग्जाम्पल कैसे लें कि एक माशरे के अंदर जो social structural change हुई है, तो याद रखिए इसकी एक बेहतरीन मिसाल आप दे सकते हैं कि social movements in civil rights, women rights, ये सारी की सारी मूवमेंट्स आप देखते हैं कि ये social structural change है। आज ख़वातीन को जो है वोट देने का राइट है, आज ख़वातीन को जो है वो बराबरी के हुकूक़ मिल रहे हैं। इसी तरीके सिविल राइट्स हैं जो कि लोगों को मिल रहे हैं। एक ज़माने के अंदर एक आम आदमी को तो पढ़ने लिखने के लिए किताब भी नहीं मिलती थी, आज वो अपने राइट्स को एक किसी भी बादशाह या किसी भी हुक्मरान के बराबर जो है उसको राइट्स होते हैं। अगर एक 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 हुक्मरान को जो है वो किसी किस्म की प्रिविलेज है तो उसी तरह एक आम आदमी को भी डेमोक्रेटिक कंट्री के अंदर जो है उतनी प्रिविलेज है। तो ये ये चीज़ें जो हैं वो सिविल राइट्स आप कह सकते हैं कि सिविल राइट्स हैं जो कि आज ओवर the time जो है वो स्ट्रक्चरल चेंज आई है। और अब जो है वो इक्वालिटी जो है वो आपको नज़र आती है डेमोक्रेसी की वजह से, हर जगह पे इक्विटी जिसे कहते हैं, इक्विटी आपको नज़र आती है। तो बहरहाल policy maker should focus their attention on the following three areas. वो कौन कौन से हो सकते हैं social structural change के हवाले से? अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन, पाकिस्तान को आप ले लें, अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन है, शहर जो है वो किसी आ, किस तरह से फैल रहे हैं, किस तरह से मूवमेंट हो रही है, लोग गांव गोटों से आके शहरों में रह रहे हैं, कोई उसका रिकॉर्ड नहीं है। तो प्लानिंग के साथ जो है अर्बनाइजेशन होनी चाहिए, वो उसको गवर्नमेंट को उसके हवाले से पॉलिसीज़ बनानी चाहिए। पॉपुलेशन एक्सप्लोजन जो है इसके हवाले से गवर्नमेंट की जो है वो मुनासिब पॉलिसीज़ होनी चाहिए। और मॉडर्नाइजेशन ऑफ सोसाइटी जो है उसको भी गवर्नमेंट को जो है वो लुक आफ्टर करना चाहिए। सो I hope कि ये प्रेजेंटेशन आपके लिए बेनिफिशियल रही होगी। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देगा। Thank you very much.